सब्सक्राइब तो यूट्यूब चानल और प्रेस बेल आइकन टिकेट लेटिस अपदेट्स नमस्कार में पिंटुश इंग्यादव आप सभी का स्वागत करते हैं नियूस लाइब में दोस्तो 2022 के शुरुआत में उत्तर परदेश का बिधान सभा चुनाव है और पूरे देश में सबसे बड़ा जो राज्य है वो उत्तर परदेश है और वहाँ पर चुनाव होने वाल कि 2022 के बिधान सभा चुनाव में समाजबादी पार्टी का जो पलड़ा है वो भारी नजर आएगा तो वहीं मयावती भी अपना गेम खेलना शुरू कर दी हैं लेकिन सबसे जादा अगर किसी पार्टी की शुरुखिया बन रही है तो वो है भारते जनता पार्टी यानि कि बीजेपी क्योंकि बीजेपी को लेकर जिस तरीके से पिछले कुछ दिनों से ऐसी ऐसी खबर आ रही है जिसको लेकर कहा जा रहा है कि उतरपरदेश में एक बड़ा बदलाओ देखने को मिल सकता है तो कुछ लोगों का कहना है कि योगी जो हैं फिर से मजबूती से चुना सरकार का मामला है और ऐसे कई मामले है कोरोना के बाद जिसको लेकर सरकार घिरती नजर आ रही है तो वहीं विपक्षी दल सरकार को जियम कर लतारते भी नजर आ रहे हैं बात करें तो जिस तरीके से कुछ दिन पहले योगी आधितनात का जनम दिन था योगी आधितनात के जनम दिन से पहले जिस तरीके से यूपी की राजिती में एक जबर्जस्त सियासत मची उसको लेकर पूरे देश में चर्चा होने लगी और कयास ऐसे लगाया जा रहे थे कि यूपी के मंत्री मंडल में एक बड़ा बिस्तार हो सकता है अलग लग लोगों को बड़ी जनेता यूपी के दोड़े पर गए और जाने के बाद ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि योगिया इतनात की जो कुर्शी है वो खत्रे में बात करें तो जिस तरीके से यूपी के भाजपा प्रभारी जो है राधा मोहन सिंग उन्होने आनंदी बेन पटेल से मुलाकाद की उसके बाद से और योगी सरकार और योगी के जो बीजेपी सरकार है उत्रपरदेश में उसको लेकर चर्चा होने लगी और पोजिशन जो है वो जिम कर लताने लगे कि योगी की कुई वैलू नहीं है और योगी लगता है कि 2022 बिधान सबा चुनाव से पहले हैं अपने कु उसकी को त्याग दे लिकिन योगी आरितनाथ कम नहीं है योगी आरितनाथ दिस तरीके से अपना पूरा उत्तरपरदेश में वर्चरश्चु बनाए हैं और दिस तरीके से राजनीती में एक अच्छी पकड़ बनाए हैं उसको लेकर वो बड़े-बड़े निताओं को आर देश के सबसे बड़े राज्य के मुख्य मंत्री हैं लेकिन इसके बावजूद भी भारत के ग्री मंत्री भारत के बीज़ेपी पार्टी के राश्ट्री आध्याक्ष और प्रधान मंत्री तक योगी को शुप कामना नहीं दिये जिसको लेकर और यह जो कयास्थ वुकाफ जो हैं उनको बाइकाट करते नजर आ रहे हैं लेकिन योगी आयतनाथ ने अपनी एक ऐसी चीज से चुनावती दी है जिसके चलते लगता है कि बड़े बड़े से नेताओं को भी पसी ने जो है वो छुटते नजर आ रहे हैं बात करें तो उत्तर प्रदेश का जो प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी की जो तस्वीर है वो गायब कर दिया है यानि कि हर राज्यों के प्रदेश जो पेज होते हैं भारते जन्तापाटी के हर एक राज्यों के वहां पर जाके देखते हैं तो भारत की प्रदान मंत्री की तस्वीरे लगी होती है लेकिन जिस त लगता है कि भाई योगी आयतनाथ भी form में आ गए हैं और योगी आयतनाथ भी बड़े-बड़े स्ते निताओं को चुनावती देते नज़र रहे हैं और लगता है कि योगी आयतनाद को कोई भी कुछ नहीं हो खार सकता है और वो अपने दन पर यूपी का चुनाव लड़ेंगे तो वहीं कुछ लोगों का कहना है कि यह एक राजनीतिक साथगाठ है और अपना एजंडा सेट करने के लिए इस प्रकार के चीजे हों और लोगों के बीच एक ऐसा मैसेज आए कि योगी आयतनाद जो है वो इतने पावर्फुल हो गया है कि अपने दम पर वो उत्तरपरदेश को जीता देंगे खैर इसमें कई तरह की बाते हो रही है यह चीजों को लेकर आपकी क्या रहा है कमेंट बॉक्स के जरीए हमें बताईए वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करें और आपको पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब करकर जरू जूड़ी अगर आप मुच्छे जुना चाहते हैं तो आप मुझे फेस्बुक इंस्ट्राम ट्लिप्ट अगर पिंट्रिशिंग आदो सब्सक्राइब जूड़े ने तो डिस्क्रिप्टिन में लिंक है वहां सिता कर आप मुझे फोलो कर सकते हैं आप सब्सक्राइब को बहुत बहुत धनबार नमस्क्राइब सब्सक्राइब दो यूट्यूब चैनल और प्रस्टबल आइकन टिकेट लेटिस अप्डेट्स